हेलो एवरीवन, नमस्ते, welcome back to classes by Babita Gupta, Hawks Educational Institute. तो स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में, जिसमें हम बात करने वाले हैं features of NEP 2020। और इसको स्टार्ट करने से पहले आप चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर करें और दूसरों के साथ भी नॉलेज को ज़रूर बांटें। तो देखिए, आपके लोगों के साथ मैंने शेयर किया था कि nep 2020 क्या है, उसके जो मेन पॉइंट्स थे वो मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किए, जो उसके गाइडिंग प्रिंसिपल्स हैं वो मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किए। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं features of NEP 2020। तो क्या उसकी विशेषताएं हैं, क्या उसके अंदर, क्या उसके फीचर्स क्या हैं, तो वो हम देखेंगे। तो देखिए, इसका जो फुल पूरा, अगर मैं nep 2020 की बात करूँ तो एक बहुत बड़ा डॉक्यूमेंट है, तो आप लोगों को समझने में आसानी हो इसलिए इसको छोटे-छोटे पार्ट्स में मैंने डिवाइड किया है। जैसे कि गाइडिंग प्रिंसिपल्स के लिए आपके लिए वीडियो बनाया है, मेन पॉइंट्स जो थे उसके लिए एक अलग वीडियो बनाया है, फीचर्स के लिए अलग वीडियो बना रही हूँ। तो इससे क्या है, आपको पढ़ने में आसानी होगी, आपको हार्ड भी नहीं रहेगा और आप इसको ज़रूरी नहीं कि स्पेशल इसको बैठ के देखें, आप काम करते करते भी अगर सुन भी लेंगे तब भी आपको इसकी नॉलेज पूरी हो जाएगी। और ये आप लोगों के एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं आप लोगों के, जैसे KVS, DSSSB है आपका, C TET, UGC NET, तो उनमें आपका ये nep 2020 बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए इसको हम स्टार्ट कर लेते हैं। और जो प्रीवियस वीडियोस हैं वो आपको प्लेलिस्ट पर जाकर मिल जाएंगे। जो भी आप कोर्स कर रहे हैं, जिस भी उस आप डिग्री से जुड़े हुए हैं, या जैसे आप बीएड कर रहे हैं या एमएड कर रहे हैं या आप डीएड कर रहे हैं या सीटेट की तैयारी कर रहे हैं, तो सब बच्चों के लिए अलग प्ले, प्लेलिस्ट बनी हुई है, उस प्लेलिस्ट पर जाकर आप उसको देख सकते हैं वीडियो को। तो चलिए इसको हम स्टार्ट करते हैं। और इससे पहले भी मैंने आप लोगों के साथ में जो NCF शेयर किए हैं वो भी आपको प्लेलिस्ट पर जाकर मिल जाएंगे, नहीं तो आप सर्च भी करेंगे क्लासेस बाय बबीता गुप्ता तो आपको ईजिली मिल जाएगा। तो देखिए, फीचर्स की हम बात कर रहे हैं NATIONAL EDUCATION POLICY 2020, जो कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की फर्स्ट एजुकेशन पॉलिसी मानी जाती है। तो क्या इसके फीचर्स हैं? तो इसके फीचर्स में सबसे पहले बात आ जाती है, क्योंकि जो MHRD है इसी ने इसको क्या है फॉर्म किया है। तो the Ministry of Human Resource Development formed a committee chaired by doctor K Kasturirangan. तो कस्तूरी रंगन जो थे उनको वो क्या थे चेयरपर्सन, तो उन्हीं के अंडर क्या है ये कमेटी बनाई गई, उनको अपॉइंट किया गया ताकि वो एक NEP पॉलिसी ला सकें जिसके अंदर हम एजुकेशन को सुधारने की बात करें या एजुकेशन को सुधारा किस तरीके से जाए उसको देखें। तो ये सब इसके लिए क्या है एजुकेशन पॉलिसी बनाई गई है। तो MHRD ने क्या है एक कमेटी बनाई जिसको उन्होंने किसको चेयरमैन जो बनाया वो उन्होंने डॉक्टर के कस्तूरी रंगन को बनाया।
नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। तो देखिए इसमें the national education policy was submitted by the Kasturirangan committee submitted on education policy that seeks to address the following challenges facing the existing education system. यानी कि क्या है कि जो कस्तूरी रंगन कमेटी बनी और उन्होंने नेशनल एजुकेशन पॉलिसी लाए, तो उन्होंने क्या देखा कि है ना जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है वो कुछ प्रॉब्लम्स फेस कर रहा है, चैलेंजेस फेसेस कर रहा है। तो वो चैलेंजेस क्या क्या थे? वो चैलेंजेस हैं हमारे क्वालिटी को लेकर है, एफोर्ड अफोर्डेबिलिटी को लेकर है, यानी कि गुणवत्ता है आप लोगों की, सामर्थ्य, इक्विटी यानी समानता, एक्सेस यानी पहुंच, अकाउंटेबिलिटी यानी कि जवाबदेही। तो अब देखिए इसमें क्या है कि जो हमारे एजुकेशन, हमारा एजुकेशन सिस्टम है उसके अंदर क्या है, क्वालिटी की, एजुकेशन की क्वालिटी को किस तरीके से बढ़ाया जाए, ये एक चैलेंज है। अफोर्डेबिलिटी कि सभी अफोर्ड कर सके, सभी को एजुकेशन मिल सके। इक्विटी कि ये सबको क्या है समान अधिकार मिल सके, एक्सेस मिल सके, यानी एजुकेशन सभी तक पहुंच पाए। अकाउंटेबिलिटी हो, क्योंकि देखिए एक एजुकेशन प्रोवाइड करना भी क्या है एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो उसकी क्या है एक जवाबदेही होनी चाहिए कि कौन उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो वो चीज़ यहाँ पे आ जाता है। तो ये क्या है, ये चैलेंजेस थे जो उन्होंने ऑब्जर्व किए। अब आगे देख लेते हैं। तो देखिए the policy provides for reforms at all levels of education from school to higher education. तो देखिए आप गाइडिंग प्रिंसिपल्स का जब वीडियो देखेंगे जो मैंने आप लोगों के साथ में ऑलरेडी शेयर किया है, उसमें डिटेल्ड मैंने जो गाइडिंग प्रिंसिपल पॉलिसी में एक्चुअली में दिए हुए हैं वही मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किए हैं। तो उसके अंदर जो बात की गई यही कि जो हम एजुकेशन सिस्टम है, एजुकेशन है, उसके अंदर बदलाव लाएं, और ये बदलाव क्या है आपके सभी लेवल पर होना चाहिए, चाहे वो एलिमेंट्री लेवल हो चाहे वो हायर लेवल हो, तो हर एक लेवल की उसमें बात की गई। नेक्स्ट है पॉइंट इसमें NEP aims to increase the focus on strengthening teachers training, reforming the existing exam system, early childhood care and restructuring the regulatory framework of education. यानी कि जो एनईपी है, एनईपी ने क्या सजेस्ट किया क्या कि हमारी एजुकेशन है उसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। अब जब हम इम्प्रूव करने की बात कर रहे हैं एजुकेशन को, तो हमें किन चीज़ों पर फोकस करना होगा? हमें फोकस करना होगा टीचर ट्रेनिंग पर, कि जो टीचर्स को ट्रेनिंग अच्छे से मिल पाए, उनको रिक्रूटमेंट उनका प्रॉपर वे में हो पाए, प्रोफेशनल डेवलपमेंट उनका प्रॉपर वे में हो पाए। नेक्स्ट बात होती है reforming the existing exam system की। जो एग्जिस्टिंग हमारे एग्जाम सिस्टम है उनको भी हम चेंज करें, जिसमें उन्होंने गाइडिंग प्रिंसिपल्स में बोला भी है कि जो हमारे जो फॉर्मेटिव एग्जाम्स होते हैं उन पर हम ज़्यादा जोर दें रैदर देन समेटिव जो हमारे असेसमेंट होते हैं, क्योंकि जो समेटिव असेसमेंट है वो क्या है कोचिंग सेंटर को बढ़ावा देते हैं। ये बात गाइडिंग प्रिंसिपल में लिखी हुई है।
नेक्स्ट इसमें बात आती है अर्ली चाइल्डहुड केयर। तो देखिए अर्ली चाइल्डहुड केयर की इन्होंने बात की है, इन्होंने बिल्कुल कि पेरेंट्स और जो टीचर हैं उनको ध्यान देना चाहिए। पेरेंट्स को भी इन्होंने इन्वॉल्व किया तीन साल तक की एज तक, फिर तीन से जो आठ साल की एज है वो उन्होंने अर्ली चाइल्डहुड केयर जो हम बच्चों को प्रोवाइड करते हैं स्कूल में प्राइमरी एजुकेशन, तो उस पर उन्होंने जोर दिया। तो यानी कि हर एक लेवल पे उन्होंने बोला कि बच्चों को एजुकेशन अच्छे से मिलना चाहिए, बच्चों का डेवलपमेंट अच्छे से होना चाहिए थ्रू एजुकेशन। नेक्स्ट बात आती है restructuring the regulatory framework of education, यानी कि जो एजुकेशन है उसका क्या है, हम ढांचे को भी एक अच्छे से रिस्ट्रक्चर करें, इस तरीके से बनाएं ताकि वो क्या है सभी के लिए अवेलेबल हो पाए, सभी उस सभी की पहुंच तक वो आ पाए, एजुकेशन सभी ले सकें। नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है आप लोगों का increasing public investment in education, यानी कि एक तरीके से इन्होंने बोला कि जो एजुकेशन है उसके अंदर क्या है, आप लोगों को फंडिंग भी बढ़ानी होगी, आप फैसिलिटीज़ भी बढ़ाएं, रिसोर्सेज भी बढ़ाएं ताकि एजुकेशन को इम्प्रूव किया जा सके। नेक्स्ट आता है सेटिंग अप एनईसी, यानी नेशनल एजुकेशन कमीशन को इन्होंने सेट कर सेटअप करने की बात की ताकि एजुकेशन पर एक प्रॉपर वर्क हो सके, उनका उसकी जो प्रोग्रेस है एजुकेशन की वो आप प्रॉपर वे में देख सकें, उसका जो ऑडिटिंग है वो प्रॉपर वे में हो सके। नेक्स्ट है इसमें फाइफ्थ पॉइंट हमारा, तो फिफ्थ पॉइंट में है हमारा increasing focus on vocational and adult education. तो देखिए इन्होंने क्या है कि आपको एनईपी में बोला है कि आपको वोकेशनल एजुकेशन पे भी फोकस करना होगा और एडल्ट एजुकेशन पर भी आपको अपना फोकस करना होगा, क्योंकि देखिए जो बच्चा स्कूल में सीख रहा है वो अगर आगे जाकर उसके काम नहीं आएगा तो वो यूजलेस है। तो जो आप क्लास के अंदर सिखा रहे हैं उसको आप बाहर की जो जो नॉलेज है उसके साथ ही क्या इंटीग्रेट करें उसको नॉलेज को, बच्चों को इस वोकेशनल आप नॉलेज दें ताकि जो बच्चा आप स्कूल के अंदर टाइम लगा रहा है और वो जो नॉलेज ले रहा है वो आगे जाकर उसके व्यवसाय में उसके काम आ सके, उसकी अर्निंग में उसके काम आ सके बेसिकली। नेक्स्ट आता है इसमें strengthening the use of technology. तो इन्होंने किसकी बात की, टेक्नोलॉजी की यूज़ की भी बात की कि जो एजुकेशन के अंदर आप टेक्नोलॉजी का यूज़ करें, आप बच्चों को टेक्नोलॉजी का यूज़ करना सिखाएं, टीचर्स को भी टेक्नोलॉजी का यूज़ करना सिखाएं, क्योंकि टेक्नोलॉजी के ज़रिए ही क्या है जो आपके दिव्यांग स्टूडेंट्स होते हैं वो भी क्या है ज़्यादा से ज़्यादा एजुकेशन को कंसर्न कर सकते हैं, गेन कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये चीज़ भी उन्होंने गाइडिंग प्रिंसिपल्स में भी बोली है, आप उनको ज़रूर देखिएगा तो आपको सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। तो ये क्या है फीचर्स हैं कि आप लोगों के nep 2020 के जो मैंने अभी आप लोगों के साथ में शेयर किए। बहुत ज़्यादा पॉइंट्स मैंने इसमें नहीं लिए हैं क्योंकि देखिए बहुत ज़्यादा पॉइंट्स ले लूँ मैं उसको और घंटे घंटे की वीडियो मैं बना दूँ तो बच्चे इतने लंबे वीडियो देखते भी नहीं है, सुनते भी नहीं है। तो आप लोगों के लिए मेन पॉइंट्स मैं आप लोगों के लिए लाती हूँ, जैसे कि गाइडिंग प्रिंसिपल्स है उसका अलग वीडियो बनाया है, उसको आप अच्छे से सुनिएगा। इसके अलावा जो मेन पॉइंट्स हैं एनईपी के वो भी मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किए हैं और आज की इस वीडियो में मैं फीचर्स शेयर कर रही हूँ ताकि आप लोगों को सारे कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए कि बेसिकली ये है क्या।
और आप लोगों के जो एग्जाम्स हैं उसमें वो आने वाले क्वेश्चन है, ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, तो आप इसको अच्छे से पढ़ें, अच्छे से ध्यान दें। तो ये जो चैलेंजेस हैं इसको भी आप देखें, जो अभी मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किया है, और ये जो फीचर्स मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किए हैं, क्योंकि इसके बाद जब मैं वीडियो लाऊंगी वो रिकमेंडेशंस पे लाऊंगी कि क्या क्या उन्होंने महत्वपूर्ण बातें एनईपी में बोला है कि क्या एजुकेशन सिस्टम किस तरीके से होना चाहिए। तो रिकमेंडेशंस के ऊपर मैं अलग से वीडियो लेकर आऊँगी कि किस किस फील्ड में उन्होंने बोला है। उसके लिए आपको ये अपना बेस अच्छे से तैयार करना होगा, इसको अच्छे से समझें, देखें आप। अगर कोई डाउट होता है आप कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तब भी आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के ज़रूर बताएं, ताकि हम भी उस पर क्या है और वर्क कर सकें। और आप चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें, उससे हमें मोटिवेशन मिलता है कि हाँ आप लोगों के लिए और वीडियोस लाने चाहिए, आप लोगों के लिए और अच्छा कंटेंट हम आप लोगों के लिए शेयर करें। तो इसलिए आप हमारे साथ बने रहिए, चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर करें और दूसरों के साथ भी नॉलेज को ज़रूर बांटें। तो जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए थैंक यू, धन्यवाद।